हेलो हाय दोस्तों, welcome back to Udaan digital. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज का जो वीडियो है वो किन के लिए है। तो यदि आप टीचर हैं, आप किसी भी class के स्टूडेंट हैं, या आप कॉलेज में पढ़ रहे हैं, या आप किसी sarkari naukari की तैयारी कर रहे हैं, या तो आपका बच्चा किसी स्कूल या कॉलेज में पढ़ रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए एंड तक जुड़े रहना। वीडियो के अंत में गणित के कुछ भ्रम, जो कि छोटी छोटी सी चीज़ें होंगी पर वो आपके भ्रम होंगे, वो हम दूर करेंगे और उन भ्रम को दूर होते ही आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। तो क्या है ये भ्रम, आइए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कहानी को डिस्कस करते हैं, स्टार्ट करते हैं हम जीरो से। <clears throat> तो आप सभी को बहुत अच्छे से पता है, जब भी हम स्कूल में पढ़ने गए तो सबसे पहले कहानी स्टार्ट हुई जीरो से, और चूंकि हमारा पढ़ाने का जो तरीका होता है वो भी शून्य से होता है, तो हम जाएंगे शून्य से शिखर तक। तो सबसे पहले हम कहानी को समझ लेते हैं कि शून्य की कहानी क्या होती है। तो आप मुझे एक बात बताएं, क्या शून्य बटे एक, जीरो बटे एक और एक बटे जीरो, क्या आप मुझे ये क्लियर कर सकते हैं कि इन दोनों का जो आंसर होगा वो क्या होगा? तो कई लोग इनका आंसर जीरो देते हैं, या कुछ लोग जी, आ, कुछ लोग जीरो देते हैं, कुछ लोग आंसर एक भी देंगे, कुछ इनफाइनाइट देंगे, कुछ अनडिफाइंड देंगे। तो आपको ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। अगर आप कॉलेज के स्टूडेंट हैं, अगर आप इन फ्यूचर, आज अगर आप स्कूल में हैं तो कल को आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करेंगे, तो आपको ये चीज़ें आनी चाहिए, ठीक है। और अगर नहीं आएगी, मान लीजिए आपको ये बेसिक सी चीज़ें नहीं आती, आप स्कूल में पढ़ रहे हो, कॉलेज में पढ़ रहे हो, आपका डिग्री हो गया, मास्टर हो गया, आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, आप 9th पढ़ रहे हो, 10th पढ़ रहे हो, मैटर नहीं करता आप किसी भी class में पढ़ रहे हो, पर चूंकि अगर आप पढ़ रहे हो तो आपको चीज़ें जो बेसिक एकदम जीरो लेवल की चीज़ें हैं वो आपको पता होनी चाहिए, और कम से कम जीरो के बारे में तो पता होना ही चाहिए। अदरवाइज एक कहावत होती है छोटी सी हमारी निमाड़ी में, तो निमाड़ी में कहावत क्या है कि काम का ना काज का, मन भर अनाज का। तो वो कहानी आपके लिए हो जाएगी कि आपको अगर ऐसी छोटी छोटी चीज़ें नहीं पता होगी तो आपके दादाजी जब आपसे कभी कुछ चीज़ें पूछेंगे तो वो भी आपसे कह देंगे काम काज का, क्या बोलते हैं, काम का ना काज का, मन भर अनाज का। तो वो कहानी हमारे साथ नहीं होनी चाहिए। हम चीज़ों को समझ पाएँ, जब हमसे कोई कोई चीज़ें पूछे तो हम उनका आंसर दे पाएँ। तो इसलिए शुरू करते हैं। तो आप आइए इस कहानी का भ्रम को दूर कर लेते हैं। पर पहले मैं चाहूंगा कि जितने लोग भी, जो भी स्टूडेंट, जो भी पेरेंट्स या जो जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, पहले आप अपना आंसर कमेंट करें कि जीरो बाय वन का आंसर क्या आएगा और वन बाय जीरो का आंसर क्या आएगा। उम्मीद है आप लोगों ने वीडियो पोस्ट करके आंसर कमेंट में लिख दिया होगा। अब मैं आपको ये चीजें क्लियर कर देता हूं, आपके जो भ्रम है उनको हम क्लियर करते हैं कि इनका आंसर क्या होगा और क्यों होगा। तो सबसे पहली कहानी तो मुझे ये बताइए, सपोज मान लीजिए मैंने लिखा साहब, मैंने यहां पर लिख दिया 25, ठीक है, मैंने लिख दिया 25, 25 अपॉन में 5। तो आप मुझे बताएं कि 25 अपॉन में 5 का जो आंसर होगा तो सबको पता है सर 5 आंसर आएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए मैंने लिख दिया 45 अपॉन में 9, तो बोलो आंसर क्या आएगा सर, 5 आएगा। अगर मैंने लिख दिया 36 अपॉन में 12, तो आप बोलोगे आंसर क्या आएगा, 12 थ्री जा 36 आएगा।
तो अब हम पहले ये समझ लेते हैं कि क्या हमने जो आंसर दिए ये आंसर सही है, तो इन आंसरों को सही है या गलत है कैसे चेक करते हैं। तो आपका ये जो आंसर फाइव है, क्या ये आंसर सही है? तो आप कहेंगे हाँ सर सही है, पर कैसे सही है, हम ये चीज चेक कैसे करेंगे? तो उस चीज को चेक करने के लिए आपको समझिए क्या करना होगा, आपको फाइव मल्टीप्लाई फाइव करना है। अगर आपका इसका और इसका मल्टीप्लाई करने पर आंसर ये आ रहा है तो इसका मतलब पक्का पक्का साहब ये सही आंसर है। तो फाइव मल्टीप्लाई फाइव जो हो गया आपका आ गया ट्वेंटी फाइव, इसका मतलब ये आंसर आपका सही है। क्लियर ये बात? अच्छा, मतलब ये एक बात समझ में आ गई सर कि किसी भी डिवीजन, किसी भी भाग वाले सवाल को चेक करने के लिए क्या उसका आंसर सही है या गलत है, ये चेक करने के लिए हम कैसे पता करेंगे आंसर सही या गलत है? तो सर जिससे हमने भाग दिया और जो हमारा आंसर आया है उन दोनों का मल्टीप्लाई करने पर जिसमें हमने भाग दिया वो आंसर आना चाहिए। तो फाइव मल्टीप्लाई फाइव कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव, that means ये आंसर सही है। ऐसे ही नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव आ रहा है, इसका मतलब ये भी सही है। ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स आ रहा है, मतलब ये भी सही है। तो एक बात समझ में आई कि सर जब भी हम आंसर को चेक करना चाहें तो इस तरीके से चेक कर सकते हैं। अब आप मुझे बताइएगा, अगर कोई बच्चा, अगर कोई बच्चा इसका आंसर वन देता है तो क्या वो आंसर सही होगा? तो आप चेक करो, क्या मैं वन का मल्टीप्लाई वन में करूंगा तो जीरो आएगा? नहीं आएगा सर। इसका मतलब सर पक्का पक्का ये जो आंसर है ये गलत है। तो फिर क्या इसका आंसर जीरो होगा? तो अब आप चेक कीजिए कि जब वन का मल्टीप्लाई हम जीरो में करेंगे तो आंसर जीरो आएगा, इसका मतलब ये वैल्यू आ रही है। जब हमने इसका और इसका मल्टीप्लाई किया तो हमारा आंसर ये आया, बोलो आया ना आया? तो इसका मतलब ये आंसर हमारा सही है। तो इसका जो आंसर होगा वो जीरो होगा, तो कोई दिक्कत नहीं है sir. One by zero equal to what, zero, sorry zero by one equal to what, zero. अगर जीरो के बटे में कुछ भी लिखा है, जीरो बटे एक, जीरो बटे दो, जीरो बटे तीन, जीरो के बटे में कुछ भी लिखा हो उसका आंसर जो होगा वो जीरो ही होगा, ठीक है। बट क्या सर इसका आंसर क्या होगा? चलिए ठीक है, जीरो के बटे में कुछ भी लिखा हो तो जीरो होगा, पर किसी भी नंबर के बटे में कुछ लिखा हो जीरो, अगर किसी नंबर के बटे में जीरो लिखा हो तो आंसर क्या होगा? तो आपने कहा सर आंसर जीरो होगा। अब आप जरा ये देखिए, क्या ये आंसर जीरो हो सकता है? चेक करके देखिए सर, इस जीरो का और इस जीरो का जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो क्या आंसर वन आ रहा है? सर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। इसका मतलब कि ये आंसर हमारा गलत है। फिर हमने कहा हो सकता है सर इसका आंसर वन आए, तो अगर इसका आंसर वन है तो आप मुझे बताएं क्या इसका और इसका मल्टीप्लाई करने पर आंसर जीरो आ रहा है? सर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, वन आना चाहिए, ठीक है। तो जीरो का मल्टीप्लाई वन में करने पर आना था वन, पर आएगा क्या? जीरो। इसका मतलब ये भी गलत है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सर आप इसका नंबर कुछ भी लिख दो, आप यहाँ टू लिख दो, थ्री लिख दो, जब इसका और इनका मल्टीप्लाई करोगे, जीरो का मल्टीप्लाई किसी भी नंबर में करने पर आंसर जीरो ही आता है। इसका मतलब हम किसी भी तरीके से आंसर वन ला ही नहीं सकते। इसका मतलब कि इसका कोई भी एग्जैक्ट आंसर नहीं होगा। और इसीलिए, इसीलिए जब भी कभी बटे में जीरो आ जाता है, बटे में जीरो आता है किसी भी नंबर के, तो हम उसको कहते हैं कि सर ये वैल्यू जो है, ये वैल्यू जो है ये अनडिफाइंड है, ये जो वैल्यू है ये अनडिफाइंड है, अपरिभाषित है। मतलब आप अगर कैलकुलेटर में भी, अगर आप कैलकुलेटर में भी ये वैल्यू लिखोगे तो कैलकुलेटर भी कहेगा साहब गलत आंसर है, ठीक है। अगर आप कैलकुलेटर में भी इस वैल्यू को लिख देते हो तो कैलकुलेटर कहेगा गलत आंसर है। देखिए मैं चेक करके लिख दिया, देख लेता हूं। मैंने लिखा वन बाय ज़ीरो। जैसे ही हम इक्वल टू दबाएँगे तो ये दिखा दिखा रहा कि मुझे आता ही नहीं है साहब, कैलकुलेटर कोई चीज़ आती नहीं है, ठीक है ना। तो ये आपको समझना पड़ेगा। तो I hope कि ये छोटा सा जो कहानी थी वो क्लियर आपको हुई होगी, और अगर ये छोटी सी कहानी आपको क्लियर हो गई हो तो हम थोड़ा सा आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। कहानी को हमने समझा है जीरो की, है ना। सबसे पहले हमने किस कहानी को समझा, हमने समझा कि इस शून्य की कहानी क्या है, शून्य का जो रोल था वो क्या है। इसीलिए बहुत बार हम 9th में, 10th में, इलेवेंथ में, सिक्स में एक डेफिनेशन, एक परिभाषा पढ़ते हैं। क्या परिभाषा पढ़ते हैं कि परिमेय संख्या क्या होती है, रेशनल नंबर्स क्या होते हैं। तो हम कहते हैं कि number which can not be written या number which is written in the form of P by Q, number which can be written in the form of P by Q, ऐसे नंबर जिनको हम पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं उनको हम परिमेय संख्या कहते हैं, जहां पर q is not equal to zero, मतलब बटे वाली वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। ऐसा हम अभी तक एग्जाम्स में लिखते आए हैं कि सर ऐसे बटे वाले नंबर जिसमें बटे का वैल्यू जीरो नहीं होता हो तो उसको हम फ्रैक्शन कह सकते हैं या फिर उसको हम रेशनल नंबर कह सकते हैं। तो सर ऐसा क्यों लिखते थे कि बटे में जीरो नहीं आना चाहिए? तो आप, आपको क्लियर हो गया होगा, क्योंकि कभी भी बटे में जीरो आया तो ऐसा कोई नंबर होता ही नहीं है, ये वैल्यू अनडिफाइंड होती है, अपरिभाषित होती है। इसलिए जब भी हम maths का कोई डेफिनेशन लिखते हैं इस तरीके का, तो वहां पर हम लास्ट में लिख देते हैं कि क्यू जो है न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, जो डिनोमिनेटर है वो, वो, वो क्या है, जीरो नहीं होना चाहिए। तो उम्मीद है आपको यहाँ तक की कहानी समझ में आएगी। तो आज की जो class है ना वो बड़ी सिंपल सी class है, और ये जो class है ये बूस्टर कोर्स रहेगा, पांच दिन की class रहेगी आपकी, और पांच दिन में आपके बहुत सारे भ्रम दूर होने वाले हैं। आप किसी भी स्कूल, कॉलेज या गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो ये पांच दिन की क्लासेस आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होगी। आपके पांच साल की पढ़ाई एक तरफ और ये पांच दिन की पढ़ाई एक तरफ होगी। अगर आप कंटिन्यू class अटेंड करते हैं तो, तो वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें। जितने स्टूडेंट हमसे जुड़ेंगे, जितने जुड़ते जाएंगे, जो चीजों को सीखते जाएंगे, जितने आपके डाउट्स आएंगे, जितनी आपको क्लियरिटी होगी, उतना हम और मेहनत करेंगे। और अगर आप अपने दोस्तों को ये चीज शेयर नहीं कर रहे हो तो सीधी सी बात है कि आगे की जो क्लासेस है उनमें हमारा इंटरेस्ट थोड़ा सा कम होगा। तो आपका ये काम बनता है कि आप हमारी जो इच्छा है, हमारा जो इंटरेस्ट है उसको बढ़ाते रहें, ताकि हम आपके लिए और भी बेहतरीन बेहतरीन चीजें लेकर आपके लिए आते रहें। तो चलिए जीरो से हम थोड़ा सा बढ़ते हैं हम आगे। तो जीरो का जो भ्रम था वो दूर हुआ। अब हम कहानी को समझते हैं एक की। तो एक की कहानी को समझते हैं। अब एक की कहानी को समझाने से पहले मैं एक छोटी सी कहानी अपनी लाइफ की बता देता हूं कि ये एक की कहानी जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, ये एक की क्या कहानी थी। वैसे एक को यूनिवर्सल नंबर कहा जाता है। तो इस एक की कहानी क्या थी, जब मैं शुरुआती दौर में मैंने जब पढ़ाना शुरू किया था, ठीक है, जब मैंने शुरुआती दौर में 2013-14 में पढ़ाना स्टार्ट किया था, तो मेरे गांव का एक स्कूल था जहां पर मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया, स्टार्ट किया था। तो एक्चुअली मैं क्या था, वहां पर हायर सेकेंडरी का टीचर था। मैं 9 10th 11 12 को maths पढ़ा रहा था। बट एक दिन क्या हुआ, मेरी ड्यूटी एक छोटी class में छोटे बच्चों में लगा दी गई, फोर्थ फिफ्थ class के बच्चों में। तो अब ड्यूटी लगा दी तो फालतू तो रह नहीं सकता। तो मैंने वहां पर उन बच्चों से थोड़ा सा डिस्कशन करना शुरू किया। मैंने उनसे पूछा कि बेटा एक और एक कितना होता है, तो जवाब चौंकाने वाला आया। जब मैंने उन छोटे छोटे बच्चों से पूछा कि एक और एक कितना होता है, तो जवाब आप सुनकर चौंक जाएंगे, क्योंकि जवाब चौंकाने वाला था ही। कुछ बच्चों का आंसर आ रहा था सर एक और एक दो, और कुछ बच्चे बोल रहे थे सर एक और ग्यारह।
ठीक है, तो मैं चौंक गया, दिमाग घूम गया मेरा कि भाई ये क्या आंसर हुआ। मतलब कुछ बच्चे एक और एक दो दे रहे हैं, कुछ एक और एक ग्यारह दे रहे हैं। तो मैंने पूछा कि भाई कैसे? तो फिर एक बच्चे ने बड़े शरीफ तरीके से खड़ा हुआ और सराफत के साथ अपना आंसर दिया। वो सराफत के साथ जो आंसर दिया वो क्या था, उस बच्चे ने कहा साहब एक और एक टीचर ने हमको सिखाया था दो होता है। मैंने कहा हाँ बिल्कुल सही बात है, एक और एक दो ही होता है, दुनिया में एक और एक दो हो रहा है, आप कुछ नई बात नहीं बोल रहे, ठीक है। तो बच्चे ने कहा सर मैम ने हमको सिखाया था एक और एक दो होता है, और मैम ने इस तरीके से उनके पास जो चौक थी जिससे वो वो पढ़-, पढ़ा रहे थे उस चौक के दो टुकड़े किए और हमको दिखाया कि देखो ये दो टुकड़े हैं, एक टुकड़ा ये रहा, एक टुकड़ा ये रहा, दोनों टुकड़ों को मिला के हमको दिखाया सर कि देखो एक और एक दो हो गया, मतलब दो टुकड़े हैं। बट कहानी कहाँ उलझ गई, जब वो बच्चा घर गया, जब वो बच्चा एक और एक जोड़ने को दो सीख कर घर गया, उस बच्चे को देखो चूंकि छोटा सा बच्चा है वो तो आपकी एक एक एग्जाम्पल को कैच करेगा, खाली दिमाग है वो तो उस दिमाग में घुसेगा। टीचर ने एग्जाम्पल बड़ा सिंपल सा दिया कि बेटा एक चौक और एक चौक दोनों को मिलाया तो दो चौक बनी। अब वो बच्चा घर गया, उसको एक चीज क्लियर हो चुकी थी कि सर एक और एक मिलाने पर दो होता है। अब वहां पर मम्मी उसकी बना रही थी रोटी, और आप सभी को पता होगा जब रोटी बनाते तो आखिरी में थोड़ा सा आटा बच जाता है। अब वो दुविधा वाला आटा होता है, थोड़ा सा आखिरी वाला, कैसे दुविधा वाला, मम्मी को ये समझ नहीं आता है कि इस आटे से मैं दो रोटी बनाऊं या एक रोटी बनाऊं। तो मम्मी को पहले ऐसा लगा कि इस आटे की लुई में एक अगर बनाऊंगी तो मोटी रोटी होगी, तो उन्होंने क्या किया, उस एक से लुई निकाल के दो कर लिया। अब बच्चा कंफ्यूज, क्यों कंफ्यूज, क्योंकि स्कूल में उसको साहब सिखाया गया था, क्या सिखाया गया था कि एक और एक दो होता है, पर यहां मम्मी ने कहानी बदल दी। मम्मी ने कहानी क्या बदल दी, एक और एक दो नहीं, एक लुई थी मोटी वाली बड़ी वाली, उसमें से एक तोड़ के दो कर लिया। बच्चा कंफ्यूज हो गया कि मैम बता रहे थे एक और एक जोड़ने पर दो होता है, पर यहां पर कहानी क्या आ गई, सर एक में से दो हो गया। अब मम्मी ने जैसे ही उस लुई में से एक लुई निकाली और फिर देखा कि जो दोनों लुइयां हैं वो बहुत ही छोटी हो गई, तो मम्मी ने कहा अब तो रोटी बहुत छोटी बनेगी। तो मम्मी ने सोचा एक काम करती हूँ, एक ही रोटी बना लेती हूँ। तो उन दोनों लुई को वापस मिलाया। अब अकॉर्डिंग टू बच्चा क्या होना चाहिए था, एक और एक मिलाने पर दो होना था, पर मम्मी ने फिर कहानी बदल दी, जब एक लुई आटे की और दूसरी लुई आटे की मिलाई तो मिलाने पर वापस एक ही हो गई। अब बच्चा हो गया कंफ्यूज, उसको कुछ समझ में आया नहीं। जाके अगले दिन उसने टीचर से पूछा, क्या पूछा कि मैम मेरे घर तो एक और एक एक ही होता है। तो टीचर ने बोला ऐसा नहीं होता है। अब बच्चे ने फिर बहस की तो टीचर ने उसको चिल्ला दिया, चिल्ला दिया, कहानी खत्म। उस दिन से बच्चे ने आज तक सवाल पूछा ही नहीं और ना ही आप लोग पूछते हो। साहब ये आपकी भी क्लियरिटी है, ठीक है, इतिहास गवाह है, हम अपना रिकॉर्ड खराब नहीं करेंगे। आप सब यही चाहते हो कि हम नहीं पूछेंगे, आपको जितना पढ़ाना है पढ़ा दो, डाउट हम नहीं लेंगे और डाउट होगा भी तो हम कमेंट में लिखेंगे भी नहीं। जब आज तक हमने ऑफलाइन class में बोला नहीं डाउट तो हम लिखें क्यों डाउट। तो आपके पास एक मौका है, आप यहाँ डाउट लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अगर आपको कुछ भी दिक्कतें हैं maths में, छोटी छोटी बेसिक चीजें नहीं आती है तो आप बेहिचक वहां लिखें। अगर आपके डाउट्स आएंगे और बताने जैसे लायक हुए वो डाउट्स तो हम बाकायदा बताएंगे। हालांकि देखो बताने जैसे ही होंगे, छोटी छोटी चीजें ही आगे जाकर बड़ी बड़ी चीजें सॉल्व करती हैं। तो कहानी पर वापस आ जाते हैं, ये तो मैंने अपनी कहानी बता दी। एक और एक दो होता है, पर कुछ बच्चों ने आंसर एक और एक ग्यारह भी दिया था। कुछ बच्चों ने आंसर बोला कि सर एक और एक ग्यारह होता है। अब मैं था कंफ्यूज कि यार ये बच्चे सही हैं या ये बच्चे सही हैं। तो एक्चुअल में बच्चे दोनों के दोनों सही थे, पर अब वो कैसे सही थे, उनको जो टीचर ने पढ़ाया था उसके अकॉर्डिंग वो सही थे, ठीक है। पहले दिन जब बच्चा स्कूल जाना शुरू हुआ तो धीरे धीरे उसे काउंटिंग वगैरह सिखा के उसको ये सिखा दिया कि भाई जोड़ते हैं तो एक और एक दो होता है, ठीक है। बच्चा सीख गया। जब जोड़ना सीख गया तो टीचर ने उनको घटाना सिखाया। आप भी यही करोगे, अगर आप किसी स्कूल में टीचर हैं, छोटे बच्चों को पढ़ाते हैं, तो आप भी यही करेंगे कि बच्चों को पहले जोड़ना सिखाएंगे और जब वो जोड़ना सीख जाएगा साहब तो फिर आप उनको घटाना सिखाएंगे। बोलो हाँ या ना, ठीक है। तो जब आपने घटाना उनको सिखाया तो कैसे सिखाया? सपोज मान लीजिए यहां पर लिखा थर्टी वन, क्या लिखा है थर्टी वन, और माइनस किया हमने इसमें से एट, ठीक है। तो ये बच्चे जो एक और एक ग्यारह आंसर दे रहे थे ये कैसे दे रहे थे समझना है ना, उनका आंसर क्यों सही था। अभी फिलहाल के लिए तो बच्चों के हिसाब से ये भी सही है और ये भी सही है, ये तो कंफर्म सही है, ये तो दुनिया जानती है एक और एक दो होता है, पर एक और एक ग्यारह कैसे होता है उन बच्चों के हिसाब से जिस class में मैं खड़ा था, जरा समझिएगा और आप बताइएगा एंड में कि क्या एक्चुअल में एक और एक ग्यारह होना चाहिए या नहीं होना था, ठीक है। तो जब आप एक में से आठ घटाओगे तो दुनिया जानती है एक में से आठ नहीं घटेगा, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग केरी लेते हैं, इस तीन के पास से केरी लेंगे एक, यही होता है साहब। अब आप मुझे क्लियर करना कि एक छोटी सी class में छोटे बच्चे को मैम साहब ने बताया था कि एक और एक दो होता है, है ना, बच्चा सीख भी गया था, उसको कोई डाउट नहीं था, पर अगले दिन चार दिन बाद एक class और हुई उसी टीचर की जिसने ये पढ़ाया कि एक यहां पर है और एक हमने यहां से लिया तो एक और एक, तो बच्चा चिल्लाया दो, पर मैडम कहा नहीं ग्यारह होगा। अब बच्चा कंफ्यूज, बच्चा पूछ रहा है कि मैम क्यों आपने कल परसों पढ़ाया था एक और एक दो होता है, यहां पर एक और एक ग्यारह क्यों हो रहा है? तो अब मैम को अगर पता हो तो वो बता दे, पर 99% केसेस में टीचर्स को पता नहीं होता है। ये हमारी बुरी किस्मत बोलो या जो भी बोलो, बट 99% केसेस में टीचर्स को नहीं पता होता जो उनको पता होना चाहिए। इसलिए मैंने कहा था ये वीडियो कुछ टीचर्स के लिए भी होगा। तो अगर किसी को मेरी बातें ये बुरी लगी हो तो माफी चाहूंगा, बट आपको ये सीखना चाहिए अगर आपको नहीं आता, और अगर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है आपके लिए, ठीक है। तो यहां से एक आया और यहां एक, तो एक और एक दो हो रहा है, एक्चुअल में दो होना चाहिए, सही भी है, पर मैम साहब यहाँ कह रहे बच्चों को नहीं बेटा यहाँ ग्यारह होगा। बच्चा बोला नहीं मैम आपने कल दो बताया था। तो मैडम ने चिल्ला दिया कि देखो बेटा ऐसा लिखा होना तो दो लिखना, और जब इधर से इधर लेंगे ना तो एक और एक ग्यारह लिखना। अब बच्चे ने रट लिया उस दिन से कि हाँ चलो ठीक है झंझट खत्म, अब से ऐसा होगा तो मैं एक और एक दो लिखूंगा, और जब भी ऐसी घटाने वाली कहानी आएगी तो एक और एक ग्यारह लिखूंगा। तो जो बच्चों ने मुझे स्कूल के आंसर दिया था वो बिल्कुल सही दिया था उन बच्चों के हिसाब से कि एक और एक दो भी होता है और एक और एक ग्यारह भी होता है। पर अब कहानी आती है गलत उनको पढ़ाया गया था, बच्चों ने तो सही बोला था, गलत पढ़ाया गया था। क्या गलत पढ़ाया था ये बात आप समझिएगा।
एक्चुअल में ये जो तीन है ना, ये तीन नहीं है साहब, ये तीस है। और इस तीस में से दस उधार आएगा, ये दस आया था तो दस और एक ग्यारह, कहने का मतलब है कि एक और एक ग्यारह कभी नहीं होता है, हमेशा दस और एक ग्यारह होता है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि ये थर्टी वन है, बोलो हाँ है ना, थर्टी वन, ये थर्टी वन है, कितना है थर्टी वन, मतलब ये थर्टी और ये वन है। जब आप थर्टी में से वन लोगे तो ट्वेंटी नाइन बचना चाहिए, पर आपने देखा कि सर ये थर्टी था, देखो समझो जरा, थर्टी था प्लस वन था, हमें माइनस क्या करना था एट, वन में से एट माइनस नहीं होता, तो हमने क्या किया, यहाँ से टेन कैरी लिया था, कितना लिया था टेन, तो टेन प्लस वन कितना हो गया यहाँ पर इलेवन हो गया, और यहाँ पर कितना बचा ट्वेंटी, टू बचा था ट्वेंटी। तो अब आपके ये भ्रम दूर होना चाहिए। हाँ, यहाँ से जो टेन आता है उसको जब इसमें जोड़ते हैं तो ग्यारह हो जाता है, इसलिए हम ऐसे लिखते हैं, ऐसा नहीं कि एक और एक ग्यारह हो रहा है, गलत बात है। तो आप पढ़ाई में उनको ऐसे ही, ऐसे बिल्कुल ना बोलें कि एक यहाँ से उधार लिया तो एक और एक ग्यारह, आपको ये बोलना है यहाँ से दस उधार आएगा तो एक पहले से यहाँ था, दस आया तो टोटल हो गया ग्यारह, ग्यारह हो जाएगा तो उसको अपन लिख ऐसे लेंगे ग्यारह। अब ग्यारह में से आप आठ माइनस कर दोगे तो आपको आंसर सही मिल जाएगा, ग्यारह में से आठ जाएगी तो तीन और ये दो, आंसर आ गया ट्वेंटी थ्री। उम्मीद है आपको इस एक की कहानी क्लियर हुई होगी, ठीक है। तो एक और एक दो होता है, एक और एक ग्यारह नहीं होता है, दस और एक ग्यारह होता है, एक और एक दो ही होता है। क्लियर है बात यहाँ तक, कोई दिक्कत अब है नहीं, डाउट नहीं है। दुनिया में कोई भी पूछ ले कि जब हम कैरी एक लेते हैं, जब हम एक कैरी लेते हैं और एक इधर होता है तो एक और एक दो क्यों नहीं होता, तो आप कहेंगे कि वो जो कैरी लिया है वो एक नहीं होता, वो एक्चुअल में दस होता है, तो दस और एक ग्यारह होगा, बरोबर। चलिए, तो आज की class के हमने दो भ्रम आपके दूर कर दिए हैं और आगे आगे अगर बने रहते हो तो आप देखिएगा एंड तक और भी आपके भ्रम दूर होंगे। और अगर इसमें कोई गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करे ना साहब, तो उनके लिए भी एंड में बहुत बेहतरीन चीजें आने वाली है, आपके तोते उड़ जाएँगे साहब, देख लेना। तो एंड तक आप बने रहना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो उम्मीद है आपको जीरो की कहानी और एक की कहानी क्लियर हो गई होगी। तो अब धीरे धीरे हम बढ़ते हैं। अब चूंकि हमने जोड़ने की कहानी तो करी ली है, घटाने की, तो अब जोड़ने की कहानी को भी समझ लेते हैं। तो अब अगली जो मैं कहानी लेकर आ रहा हूं जोड़ने की, ये जोड़ने की कहानी जो है मैंने एक सब्जी वाले, एक ठेले वाले से सीखी थी, उस ठेले वाले की कहानी थी ये। बट ठेला वाला इस चीज को सही कर रहा है, हम स्कूल वाले और बच्चे और टीचर सब गलत करने में लगे। अब देखिएगा इस कहानी को बड़े अच्छे समझिएगा। एक ठेले वाला एक पढ़ने वाले से पहले कैलकुलेशन कर रहा है और एक पढ़ने वाला ठेले वाले से लेट कर रहा है, तो इसका क्या सेंस निकलता है? क्या हमें ठेले वाले जैसे बनना चाहिए या हमें स्कूल में पढ़ के बहुत अच्छा बनना चाहिए? हालांकि मैं स्कूल को बिल्कुल भी गलत नहीं कह रहा हूं, बट 99% केसेस में ये हो रहा है कि जो स्टूडेंट अच्छे से पढ़ाई कर रहा है, अच्छे स्कूल में पढ़ रहा है, वो बच्चा जो मैं सवाल देने वाला हूं इनको गलत कर रहा है, मतलब लेट कर रहा है या बहुत धीरे धीरे कर रहा है, और वहीं उसी चीज को एक ठेले वाला जबरदस्त तरीके से आंसर दे रहा है, ओरली आंसर ला रहा है, ओरल आंसर दे रहा है। तो क्या है वो कहानी समझेगा। तो मैंने एक सवाल लिखा साहब, मैंने लिखा 23 and one by four, twenty three and one by four. फिर मैंने लिखा, चलिए इसको वन बाई फोर नहीं फोर बाई फाइव लिख लीजिए, twenty three and five by four plus मैंने लिखा twenty six, twenty six and one by five, twenty six and one by five प्लस ट्वेंटी फिफ्टी लिख लेते चलिए। ये एक छोटा सा सवाल था जिसको जोड़ना है। एक सातवीं के, छठवीं के बच्चों को जो सिक्स सेवन class में पढ़ते हैं, उनको ये चीज़ आती है। अब जो बच्चे गवर्नमेंट जॉब की, sarkari naukari की तैयारी करें ना, वो बने रहना, है ना, उनके लिए भी क्वेश्चंस मैं लेके आ रहा हूँ जो बैंक में आया था, इसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड, इस कॉन्सेप्ट पर रिलेटेड बैंक में सवाल आया था। और एक मेरा ही स्टूडेंट था SSC GD में जो ये सवाल छोड़ के आया था। क्यों? क्योंकि उससे नहीं हो पाया। और यकीन मानिए, जिस तरीके से हम सीखे हैं, जिस तरीके से किताबों में सिखाया गया है, उस तरीके से ये लेंदी जाता भी है। ठीक है, तो पहले कहानी को समझते हैं। तो बच्चे क्या करें मालूम है, आप लोग पहले वीडियो को पोस्ट करो और जितने भी वीडियोस मेरा देख रहे हैं, पहले आप इसको जोड़ के बताओ सर इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा। तो वीडियो पोस्ट करके आप सभी ने देख लिया होगा जोड़ के, उम्मीद है आपने मेरी बातें सुनी है तो मेरी बातें मानी भी होगी। आप देखिए आपने क्या किया, मैं वो दिखा दूं। आपने क्या किया, आपने साहब क्या किया होगा, 23 मल्टीप्लाई 5 क्या होगा, प्लस 4 क्या होगा, है ना। तो 23 मल्टीप्लाई पे वन वन एक सौ पंद्रह और चार एक सौ उन्नीस बटे पांच, कुछ इस तरीके से लिखा होगा। फिर 26 पंजे 130 और एक एक सौ इकतीस, एक सौ इकतीस बटे पांच लिखा होगा, प्लस पांच पचास लिखा होगा। फिर आपने कहीं एलसीएम लिया होगा, फिर ये 119, ये 131, ये 50, 50, 50, 50 पंजे 250, इस तरीके से चीजों को लिखा होगा। ठीक है, फिर आपने लिखा होगा सर ये कितना हो गया सर, ये 120 और 130 250, 250 500, 500, 500 बटे पांच और ये आपका 100 आया होगा। मैं ये कह रहा हूं ये हम स्कूल लेवल पर सीखते हैं। स्कूल में हमें सिखाया गया है कि कहीं भी ऐसा दिखे तो इसका गुणा करना है और इसको जोड़ना है। हाँ बिल्कुल सही सिखाया, गलत नहीं है, बट हमने उस एक चीज को सीख के हम ये सीखना ही भूल गए कि ये है क्या, हम इस चीज पर फोकस करना ही भूल गए कि ये लिखा क्या है। तो पहले मैं आपको वो बता दूं वो लिखा क्या है, फिर आपको बताऊंगा कि इसको इतना नहीं करना है। एक ठेले वाला इसको बिना पेन चलाए आंसर दे के देगा, बिना पेन चलाए ओरली बोल देगा सर अच्छा इसका आंसर बताना है तो 100 आंसर आ गया। अब सोचो कि एक ठेले वाला ऐसे 100 बता रहा है और हम ऐसे कर रहे हैं 100 बता रहे हैं, तो डिफॉल्ट है कि नहीं है? तो इस फॉल्ट को हम दूर करते हैं। आइए समझते हैं। मुझे एक बात बताओ, ये क्या लिखा है साहब, है ना। ठेले वाला क्या करता है मालूम है? ठेले वाला जब दिन भर बाजार कर लेता है तो वो क्या करता है, उसके पास कुछ पैसा कलेक्ट होता है, तो उस पैसे में वो क्या करता है, पैसे को सीधा जोड़ना शुरू नहीं करता है, वो पैसे को सीधा जोड़ना शुरू नहीं करता है, जितना भी कलेक्शन उसकी थैली में हुआ है उस थैली में से पैसों को निकालेगा। अब वो क्या करेगा, उसमें से जो बड़े नोट हैं उनको अलग निकालेगा और जो चिल्लर है उनको अलग निकालेगा, है ना। ऐसा नहीं है कि 100 का नोट उठा लिया एक, फिर एक रुपया उठा लिया 101, फिर 100 का उठा लिया तो 201, फिर चिल्लर उठा लिया फिर जोड़ लिया, ऐसा नहीं करेगा। वो पहले बड़े नोट अलग करेगा, बड़ों को एक साथ गिनेगा, फिर चिल्लर को अलग गिनेगा और फिर दोनों को कलेक्ट करेगा। यही कॉन्सेप्ट यहां लगाओगे तो आपका आंसर तुरंत आंसर आएगा। ठीक है, अब आप सोचिएगा अगर मैं इसी सवाल में ये देखूं कि मेरे पास 23 एंड फोर बाय फाइव है, 23 सही चार बटे पांच, मतलब 23 तो पूरा पूरा है, 23 तो पूरा पूरा है, प्लस में चार बटे पांच है।
ऐसे ही आप यहाँ देखोगे कि 26 रुपए पूरे हैं, प्लस में कुछ चिल्लर है एक बटे पांच, प्लस पचास है। अब आप देखो क्या है, है ना, प्लस में एक बटे पांच प्लस पचास। तो उस आदमी ने क्या किया, इसको ऐसे ब्रेक करके देखा, उसने बोला सर 26 और 23 कितना हो गया, उनपचास, उनपचास और पचास निन्यानवे, निन्यानवे तो ये हो गया, और जो चिल्लर बची थी उसको गिना तो एक रुपया आया, तो निन्यानवे एक सौ हो गया। देखो तेईस और छब्बीस उनपचास, उनपचास और पचास निन्यानवे। अब इसको देखो आप, अगर आप अगर आप four by five plus one by five को ऐड करोगे तो आंसर आएगा फाइव बाय फाइव, मतलब ये मिलके एक रुपया बन रहा है, ये चिल्लर मिलके एक रुपया बन रहा है। तो निन्यानवे रुपए थे और चिल्लर मिलके एक रुपया, तो टोटल आंसर कितना आ गया, सौ रुपया। तो आप देखिए ना आपको एलसीएम लेने की रिक्वायरमेंट पड़ी, ना आपको डिवाइड करने की रिक्वायरमेंट भी पड़ी, और आपका डायरेक्टली आंसर आ गया। तो ये कहानी थी। अब देखिएगा, ये मैंने एक छोटा सा सवाल बेसिक सा लिया, अब आप समझिएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूं साहब। मैं कहना चाह रहा हूं कि पिछले साल में BANKING में एक सवाल आया था, बैंक की एग्जाम थी साहब, बैंक जहां नौकरी लगती है बच्चे उलझ जाते हैं इस चीजों में, ठीक है। सवाल छोटे छोटे से होते हैं पर उन छोटी छोटी चीजों में ही मोटी मोटी बातें छिपी होती जो हम समझ नहीं पाते। कहीं भी आपने शक्तिमान देखा हो, शक्तिमान देखा हो तो शक्तिमान क्या कहता है कि छोटी छोटी मगर मोटी बातें, तो ये मोटी बातें हैं, छोटी छोटी जरूर है पर मोटी बातें हैं, आपकी नौकरी में बाधा बन सकती है साहब इन फ्यूचर। तो आपको ये चीजें आनी चाहिए। एग्जाम में ये सवाल था साहब, 111 सही एक बटे पांच प्लस ग्यारह सही दो बटे पांच प्लस एक दस हजार एक सौ ग्यारह या ग्यारह सौ ग्यारह सही दो बटे पांच। ये एक छोटा सा सवाल था, बैंक के एग्जाम में आया था, बोला इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन पांच थे, पांच में से एक उत्तर आपको लगाना था। तो यहां वही कहानी आएगी सर, जो बड़ा है उसको पहले गिन लो, एक हजार एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह और ग्यारह, इनको अगर हम जोड़ेंगे तो आंसर आएगा वन टू थ्री थ्री, ये हो गया। चिल्लर को जब हमने देखा तो दो और एक तीन, तीन और दो पांच, पांच बटे पांच मतलब एक, तो एक आपका यह आ गया, तो बारह सौ चौंतीस आपका आंसर आ चुका है। अब आप सोचो कि जो हमने स्कूल लेवल पर पढ़ा था उस, उसमें हमने क्या सीखा था, स्कूल लेवल पर हमने ये सीखा था कि पांच का गुणा इसमें करो और फिर इसको जोड़ो, फिर इस पांच का गुणा इसमें करो और इसको जोड़ो, फिर इस पांच का गुणा इसमें करो इसको जोड़ो, फिर सबका एलसीएम लो, फिर करो, फिर डिवाइड करो, तब जाके आपका आंसर आता था। और यहां पर देखिए ओरली आंसर आ रहा है सर, ग्यारह सौ ग्यारह प्लस ग्यारह कितना हो गया, ग्यारह सौ बाईस प्लस सौ, बारह सौ बाईस और बारह सौ तैंतीस, तो टोटल मिला के बारह सौ तैंतीस प्लस ये चिल्लर चिल्लर मिला के एक, तो बारह सौ चौंतीस आपका आंसर हो गया। तो ये चीजें थी। अब ये कहानी थी। अब एक और सवाल जो मैंने कहा SSC GD में मेरा एक स्टूडेंट था जिसका सिलेक्शन हो चुका है, सोचिएगा SSC GD में उसका सिलेक्शन हो चुका है, नाम नहीं बताऊंगा मैं, बट आप सोचिए उसका सिलेक्शन हो चुका है और उस बच्चे को ऐसी चीजें नहीं आ रही थी, तो सोचो ठीक है, जिस बच्चे का सिलेक्शन हो चुका है उसको भी चीजें नहीं आ रही थी, तो इसका मतलब हमारा बेस क्लियर है। सवाल ये था, अच्छा एक्चुअल में ये सवाल नहीं था, सवाल कुछ और था, वो हल करते करते यहां तक आ गया और उसके बाद केवल इसको हल अगर कर ले, इसको अगर हल कर ले तो क्या आएगा, उसका आंसर आ जाएगा। तो क्या था, दो सौ तिरपन माइनस सात सौ सैंतीस बटे में सात सौ अड़तीस, इतना सा सवाल था साहब। वो एक सवाल था कुछ और जिसको हल करते करते आया और यहाँ आ चुका है। अब अगर इसको हल कर लेगा तो चार उत्तरों में से एक आंसर उसका मैच कर जाएगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं। तो वहां पर क्या है भाई साहब, देखिएगा आप लोग क्या करते हो स्कूल लेवल पर, सर इसका और इसका गुणा करेंगे, फिर इसको ये घटाएंगे और फिर जो बचेगा उसको भाग देंगे। तो भाई ये बहुत लंबी कहानी हो जाएगी। तुम इसका गुणा करोगे, फिर इसको घटाओगे, फिर भाग दोगे और भाग इसका देना है, तो लंबी कहानी नहीं होगी। तो यहां पर आपको यह समझना था। मुझे एक बात बताओ, यहां भी मैं एग्जाम्पल के थ्रू लूंगा। मुझे बताओ, आपके घर तिजोरी में दस हजार रुपए पड़े हैं और उन दस हजार में पांच पांच सौ रुपए की नोट है। मेरी बात को बड़ी ध्यान समझना, आपके घर तिजोरी में दस हजार रुपए पड़े हैं और उन दस हजार की जो गड्डी है वो पांच पांच सौ रुपए के नोट की है। एक मजदूर आपके घर आया और पापा ने कहा कि बेटा मजदूर आया, इस मजदूर को तीन सौ रुपए देना है। कितना देना है? तीन सौ रुपए देना है। तो ये तिजोरी की चाबी लेके जा और तिजोरी में से पैसे निकाल लाओ। तो क्या आप दस हजार की पूरी गड्डी ले आएंगे, जबकि मजदूर को तीन सौ रुपए देना है? तो नहीं, ऐसा कभी नहीं करेंगे हम लोग। तो अगर हम प्रैक्टिकल चीजों पर जाएं तो प्रैक्टिकल में क्या होता है, अगर हमारे पास दस हजार रुपए हैं और दस हजार में से तीन सौ रुपए देना है तो हम दस हजार में से कभी तीन सौ नहीं देंगे, हम उस दस हजार में से केवल पांच सौ का नोट खींच कर लाएंगे, बाकी वहीं रहने देंगे। उस पांच सौ ला के पापा को देंगे, पापा पांच सौ में से उसको लेंगे, तेरे तीन सौ काट और दो सौ वापस दें, वो दो सौ आप लेंगे और वापस तिजोरी में रख के आ जाएंगे। तो ये सही तरीका होता है। ऐसा नहीं कि दस हजार की गड्डी पापा को लाके थमा दी, अब पापा दस हजार उसको थमा रहे हैं, फिर वो दस हजार में से दो सौ काट के तुमको दे रहा है, ऐसा होगा क्या? बिल्कुल नहीं, गलत तरीका। यही तरीका हमें यहां भी लगाना है। आप लोग अगर इसमें से डायरेक्ट इसको घटा रहे ना, तो इसका मतलब आप दस हजार की गड्डी थमा रहे हो मजदूर को। आप ये सोचो कि ये क्या लिखा है, तो मुझे समझ आया कि ऊपर सात सौ सैंतीस लिखा और नीचे सात सौ अड़तीस लिखा है। अगर सात सौ अड़तीस का भाग मैं सात सौ सैंतीस में दूंगा तो एक बार भी नहीं जाना, मतलब ये जो वैल्यू है ये जीरो से भी छोटी है। हाँ यार, मतलब जो मुझे घटाना है वो वैल्यू जीरो से भी छोटी है, और जब जीरो से भी छोटी वैल्यू घटाना है तो मुझे इतने रुपए की क्या जरूरत है, मैं एक में से भी इसको घटा सकता हूं। तो मैंने क्या किया, दो सौ बावन को तो इधर रखा, एक तिजोरी में से निकाला, ये तिजोरी में पैसे पड़े थे, इसमें से मैंने एक रुपया निकाल लिया, तो बचे कितने तिजोरी में? तिजोरी में है दो सौ बावन। ये एक रुपया ले जाके पापा को दिया, पापा ने एक रुपये में से क्या जो उसको देना था वो माइनस करवा दिया। अब आप देखो सर, एक रुपया मैंने उसको दिया, एक रुपए में से ये माइनस कर लेगा वो और बाकी मुझे वापस देगा, तो वापस में जाके कहां रखूंगा? तिजोरी में। तिजोरी में दो सौ बावन रुपए अभी भी हैं, हाँ या ना? अब आप देखो सर, इसका गुणा इसमें करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ना, इतना ही आएगा सात सौ अड़तीस, उसमें से सात सौ सैंतीस घटाएंगे तो आंसर कितना आएगा, एक बटे सात सौ अड़तीस। तो आपका आंसर आ गया दो सौ बावन सही एक बटा सात सौ अड़तीस। यही आपका आंसर कि दो सौ बावन रुपए आपकी तिजोरी में है, आपकी तिजोरी में दो सौ बावन रुपए है प्लस थोड़ा सा चिल्लर और पड़ा हुआ है, हाँ या ना? तो ये सिंपल सी चीज हो गई। अब आप सोचो, ये सिंपल सा हो गया, अगर आप इसका गुणा करते, इसको घटाते, फिर जो उत्तर आता उसको इससे भाग देते, उसका भाग दो सौ बावन बार जाता और कुछ रिमाइंडर बचता, गलत तरीका नहीं था ये, कर ही नहीं पाता। उस बच्चे ने ऐसे ही किया था भाई जो जीडी का एग्जाम देने गया था। तो उम्मीद है कि आपको चीजें समझ आई होगी। तो आप अब वैसा नहीं करेंगे जैसे सब करते हैं, थोड़ा सा चीजों को अपडेट करेंगे, बदलेंगे और चीजों को सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक की कहानी आपको क्लियर होगी। हमने सीखा जीरो की कहानी, हमने सीखा वन की कहानी, हमने जोड़ना घटाना सीखा। मैं पांच दिन की आपकी class लेना हूं। इन पांच दिनों में, इन पांच दिन की class में मैं ये देखना चाह रहा हूं कि कितने लोग इंटरेस्टेड हैं, कितने लोग एक्चुअल में चीजों को सीखना चाहते हैं। और इन पांच दिन की class डिसाइड करेगी मेरी आगे की क्लासेस। अगर आपके पांच दिन में आपका प्यार, आपका सम्मान मिला, यदि आप मुझसे सीखना चाह रहे हैं तो इन पांच दिन class में मुझे इतना प्रेम आपका मिल जाएगा कि मैं आगे की क्लासेस कंटिन्यू करूंगा, अदरवाइज समस्या जनरेट होगी। तो आपको यहां तक की चीजें समझ में आई होगी। तो मैं आगे भी थोड़ा डिस्कस कर लूं कि एक बात बताइए, class सिक्स मतलब कक्षा पांचवी, छठवीं, सातवीं, क्लास फिफ्थ फोर्थ से लेके हम कॉलेज तक, है ना, और कॉलेज का इवन गवर्नमेंट जॉब की तैयारी तक हम क्षेत्रफल निकालना सीखते हैं, मालूम है। पर इतनी बार क्षेत्रफल सीखने के बाद भी क्लास फोर्थ में हमें क्षेत्रफल निकालना मैडम ने सिखाया, फिफ्थ में सिखाया, फिर सेवेंथ में सिखाया, एट्थ में सिखाया, कॉलेज में सिखाया, 10th में सिखाया। उसके बाद भी हम में से कई लोगों को ये पता नहीं होता, कई बच्चों को ये पता नहीं होता कि जिस घर में हम रह रहे हैं उस घर का क्षेत्रफल कितना है। जो भूसट हम पहन रहे हैं, जो शर्ट हम पहन रहे हैं, जो अंगा कमीज हम पहन रहे हैं, उस कमीज का क्षेत्रफल कितना होता है। जिस डबल मंजिले घर में हम रह रहे हैं उस डबल मंजिल का क्षेत्रफल कितना है। तो आप सोच लीजिए कि हमारी जो पढ़ाई है वो किस स्तर की है। तो मेरा कहना यह पड़ रहा है कि अगर हमें क्षेत्रफल सीखना ही है ना, तो प्रैक्टिकल चीजों से सीखोगे तो आप बुक का कोई सा भी सवाल क्रैक कर जाओगे और एग्जाम का पैटर्न कितना भी टफ हो जाए आप उसको चुटकियों में उड़ा दोगे। बट सीखने का आपका वो तरीका होना, रटन पद्धति बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो यदि आप यदि आप इस रटन पद्धति से बचना चाहते हैं तो आज ही आप उड़ान एकेडमी ज्वाइन करें। क्लास सिक्स टू टेंथ का कंप्लीट कोर्स वहां आपको करवाया जाता है। Complete course class six to tenth complete course आपको करवाया जाता है। अधिक जानकारी के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं। नीचे स्क्रीन पर एक नंबर स्क्रॉल हो रहा है, उस नंबर पर आप कॉल करेंगे तो पूरी डिटेल आपको मिलेगी। एड्रेस लिखा हुआ है, उस एड्रेस पर आप आकर विजिट कर सकते हैं, वहां पर आपको पूरी चीजें मिल जाएगी। तो ये चीजें साहब, क्षेत्रफल बहुत कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, ठीक है। दूसरा, कई बच्चों को ये नहीं पता होता कि हम जो पैसा उधार लेते हैं, हमारे पप्पा ने हमको पढ़ाने के लिए जो पैसा उधार लिया है लोगों से, वो किस ब्याज पर उधार लिया। तो उम्मीद है आप अगर गांव के बच्चे हैं तो आप सभी को बहुत अच्छे से पता होगा कि गांव में डेढ़ रुपए सैकड़ा, दो रुपए सैकड़ा, ढाई रुपए सैकड़ा का ब्याज चलता है। ढाई तो वैसे बहुत कम चलता है, पर एक रुपए सैकड़ा, दो रुपए सैकड़ा, ढाई रुपए सैकड़ा का ब्याज चलता है। तो कौन बच्चा पढ़ा लिखा बुद्धिजीवी ये बता सकता है, कमेंट करके लिखना कि डेढ़ लाख रुपए का डेढ़ रुपए सैकड़े के हिसाब से दो साल का ब्याज कितना हो जाएगा। बताओ, आप लोग ब्याज निकालना सीखे हो, आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो। मैं फिर एक बार सवाल बोल रहा हूं, अगर आपका आंसर आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना कि मेरा आंसर ये आया। डेढ़ लाख रुपए है, डेढ़ साल से सॉरी डेढ़ लाख रुपए दो साल से आपके पप्पा ने आपको पढ़ाने के लिए उधार ले रखे हैं, वो अभी तक दे नहीं पाए, अब दो साल बाद आपकी नौकरी लगी है तो आप उसको पैसा देना चाहते हो, तो डेढ़ लाख रुपए का डेढ़ रुपए सैकड़े के हिसाब से दो साल का ब्याज मिलाकर आप कितना पैसा चुकाओगे, कमेंट बॉक्स में आंसर देना। अगर आप ये आंसर दे पाए तो आप ईमानदारी से पढ़ रहे हैं, वरना लोग तो कहेंगे ही भैया बिट्टा जी, बिट्टा जी आपको लोग कहेंगे भणिया पर गुणियानी खाई पी का गोबर करने का काम रहेगा। तो अगर आपको ये शब्द बहुत प्यारे लगते हैं तो आप सुनिए, बिल्कुल अपने घर वालों से ये शब्द सुन सकते हैं कि भणिया पर गुणियानी खाई पी का गोबर करने काम का ना काज का मन भरा अनाज का। तो ऐसे शब्द आपको सुनने को ना मिले, उम्मीद करता हूँ। मेरी हार्दिक इच्छा है कि आपका सम्मान हो, आप अच्छे से पढ़ें, अच्छे से पढ़ेंगे तो आपका सम्मान होगा, अगर आप पढ़ेंगे नहीं तो आपका सम्मान नहीं होगा। हर जगह सम्मान है आपकी शिक्षा का, आप अगर शिक्षित हैं तो आपकी इनकम होगी, इनकम होगी तो आपका सम्मान होना जायज़ है। ठीक है, तो उम्मीद है आपको आज का जो वीडियो है वो बहुत ही अच्छा लगा होगा। और आज के इस वीडियो के कमेंट्स में आज के वीडियो वीडियो को आपने कितना शेयर किया, आपके दोस्तों ने कितना देखा है, वो सारी चीजें मेरे पास आएगी, मुझे दिखेगा, मेरे चैनल पर वो चीजें मुझे दिखेगी कि क्या आपने आपके दोस्तों को ये चीजें शेयर की है, तो वो चीजें मैं अच्छे से देख पाऊंगा। तो वहां से मुझे पता चलेगा कि आप इस वीडियो को कितना प्यार दे रहे हैं और इस वीडियो को जो प्यार मिलेगा उसी पर आधारित होगा हमारा अगला वीडियो। तो उम्मीद है आप अपना असीम प्रेम इस वीडियो को देंगे और इसी के साथ मैं अगली वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा। चलिए मिलते हैं प्यारे मित्रों, दोस्तों, अगली class में। Thank you.